तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, चालीस व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटे काम करते हुए एक निश्चित कार्य को छह दिनों में पूरा करते हैं, तो तीस व्यक्तियों द्वारा वही कार्य दस दिनों में पूरा करने के लिए प्रतिदिन कितने घंटे पर्याप्त होंगे। तो देखिए इसके लिए एक मिक्स्ड प्रोपोर्शन का एक फार्मूला होता है, जो कि देखिए क्या है, M one into D one into S one बराबर एम टू डी टू और एच टू। तो देखिए इस सवाल में क्या दिया है, यहाँ पर एम वन बराबर आपका दिया है चालीस, चालीस इंटू डी वन बराबर आपका दिया है छः दिन और एच वन बराबर आपका दिया है दस आवर, ठीक है, और एम टू बराबर यहाँ पर दिया है तीस दिन, सॉरी तीस व्यक्ति, और डी टू बराबर दिया है दस दिन, ठीक है, और एच टू आपसे पूछ रहा है, ठीक है, कितने आवर चलेगा। तो देखिए इसको आप इस तरह लिख सकते हैं, तीस, तीस इंटू दस इंटू एच टू बराबर चालीस इंटू छः इंटू दस, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे एच टू बराबर हो जाएगा चालीस गुणे छः गुणे दस बटा के, अब यहाँ पे मल्टीप्लाई में था तो यहाँ पे डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है, तीस गुणे दस। अब दस से दस कैंसिल हो जाएगा और जीरो से जीरो, ठीक है, तीन एक कम तीन, तीन दूनी के छः। अब एच टू का मान कितना आ जाएगा आपका, तो देखिए एच टू का मान आपका आ जाएगा चार दूनी के आठ, आठ आवर, मतलब कि तीस व्यक्ति कितने घंटे काम करेंगे, आठ घंटे काम करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहले सवाल। दूसरी सवाल आपका है, ए एक काम को छह दिनों में कर सकता है और उसी काम को बी बारह दिनों में कर सकता है, तो अगर वे दोनों एक साथ काम करते हैं तो इस काम को कितने दिनों में पूरा कर पाएंगे। तो देखिए इसको किस प्रकार हल करेंगे, तो देखिए ए कितने दिन में कर रहे हैं, ए आपका छह दिन में कर रहे हैं, ठीक है, और बी कितने दिन में कर रहा है, बारह दिन में कर रहा है। तो क्या करेंगे, पहले टोटल काम ज्ञात करेंगे, ठीक है, कितने दिन काम चलेगा, ठीक है, टोटल काम। तो टोटल काम निकालने के लिए हम क्या लेते हैं, दोनों का एलसीएम निकाल लेते हैं। क्या निकालते हैं, एलसीएम। तो एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह। तो फिर एफिशिएंसी निकाल लेते हैं कि दोनों एक एक दिन में कितना काम करेंगे। देखिए छह दूनी के बारह, मतलब ए, ए एक दिन में दो काम करेगा और बी एक दिन में एक काम, बारह एक कम बारह, ठीक है। बी एक दिन में एक काम कर रहा है और ए एक दिन में दो काम कर रहा है। अब देखेंगे कि क्या कर रहा है, दोनों एक साथ काम करते हैं, तो देखेंगे दोनों का जोड़ लेंगे दो और एक तीन, तो ए प्लस बी बराबर कितना हो गया, तीन। तीन काम कर रहे हैं एक दिन में, तो बारह काम कितने करेंगे, तो देखिए बारह काम बराबर हो जाएगा बारह काम बटे के तीन, कितने दिन में कर देंगे, तीन चौको बारह, चार दिन में आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, आप इस प्रकार हल कर सकते हैं। ठीक, देखिए अगला सवाल है, पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन छह घंटे काम करके नौ सौ रुपये कमाते हैं, बीस व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटे काम करके कितने रुपए कमाएंगे। ठीक है, तो देखिए इसके लिए भी एक मिक्स्ड प्रोपोर्शन का एक फार्मूला है, मतलब मिश्र समानुपात का। तो क्या है फार्मूला, देखिए M one into H one बटा के आर वन, मतलब कि आर कितना कमा रहा है, आर वन बराबर M two into H two बटा के are to, are मतलब are to जो कमाएगा। ठीक है, तो इस फार्मूले के आधार पर देखिए कितना हो जाएगा, एम वन बराबर कितना दे दिया है, एम वन बराबर यहाँ पर पंद्रह दे दिया है, ठीक, गुणे एच वन का मान कितना दे दिया है, एच वन का मान यहाँ पर देखिए छह दे दिया है, बटा के कितना कमा रहा है, नौ सौ रुपया कमा रहा है। ठीक है, और बराबर एम टू का मान देखिए यहाँ पर कितना दे दिया है, एम टू का मान बीस गुणे एच टू का मान देखिए कितना दिया है यहाँ पर दस बटा के are to पूछ रहा है। ठीक है, तो are to को इसी तरह रहने देंगे। अब देखिए हल करेंगे। ठीक, तो देखिए कैसे किस प्रकार होगा। तो देखिए यहाँ पर ये are to ज्ञात करना है, तो एक तरह से क्या करेंगे, तिरियल गुणा करेंगे। क्या करेंगे, तिरियल गुणा कर लीजिए। देखिए तो are to गुणे पंद्रह गुणे छह बराबर बीस गुणे दस गुणे नौ सौ। ठीक है, इतना हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे are to रहेगा है ना, are to बराबर क्या हो जाएगा, आप देखिए are to बराबर आपका हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, ठीक है, मतलब डिवाइड में हो जाएगा बीस गुणे दस गुणे नौ सौ, ठीक, बटा के पंद्रह गुणे छः। अब देखिए यहाँ पर पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह छः का नब्बे, सॉरी यहाँ पे छः हो जाएगा, छः हो गया और यहाँ पे जीरो हो गया। ठीक, अब क्या करेंगे, छः एकम छः, यहाँ पे छः एकम छः जीरो। ठीक, अब मल्टीप्लाई करिए, देखिए are to का मान कितना आ गया, are to का मान देखिए बीस दाम में दो सौ और दो सौ में दस का गुणा हो जाएगा दो हजार आ जाएगा, कितना आ जाएगा दो हजार। ठीक, तो कितना कमाएगा, दो हजार रुपए कमाएंगे कितने व्यक्ति, बीस व्यक्ति, दस घंटे काम करके। ठीक है, ये हो गया आपका तीसरी सवाल। देखिए ये सारे सवाल सिलेक्टेड लिए हैं, आप देख सकते हैं। देखिए अगला सवाल है, एक साथ काम करते हुए ए बी और सी एक काम को तीन दिनों में पूरा करते हैं। ठीक है, और इसी कार्य को ए चौबीस दिनों में, बी छह दिनों में पूरा कर सकता है, तो इसी काम को अकेले सी कितने दिनों में पूरा कर सकता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए क्या कर रहा है, तीनों मिलकर कैसे, देखिए ए बी और सी तीनों मिलकर के कितना दिन में कर रहे हैं, तीन दिन में कर रहे हैं। ठीक है, और ए कितना दिन में कर रहा है, चौबीस दिन, और बी कितना दिन में कर रहा है, बी आपका कर रहा है छह दिन में, ठीक। तो अब क्या करेंगे, पहले टोटल काम निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसके लिए मैं पिछले सवाल में बताया था इसके लिए क्या करते हैं, एलसीएम निकालते हैं। तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, चौबीस, ठीक है। तो अब क्या करेंगे कि एफिशिएंसी निकालेंगे, तो इसका कितना हो जाएगा, तीन आठे चौबीस, ठीक है। और ये एक, एक का कितना हो जाएगा, एक, ठीक है, इसका एक हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए छह चौको चौबीस, मतलब इसका चार हो जाएगा। तो देखिए तो तीनों मिल करके कितना कर रहे हैं, आठ काम कर रहे हैं। ए कितना काम कर रहा है, एक काम कर रहा है, और बी कितना कर रहा है, चार काम कर रहा है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, अब एक चीज ध्यान दीजिएगा, हमको सी का पता करना है कि सी कितना काम कर रहा है, ठीक है। तो तीनों का कितना दिया है, आठ काम तीनों मिलकर कर रहे हैं। और यहाँ पर ऑलरेडी देखिए यहाँ पर ए और बी दोनों मिलाकर चार एक पांच काम कर रहे हैं। तो इस तरह आपको पता चल रहा है कि कितना हो रहा है, चार एक पांच हो गया, इसमें से घटा देंगे तो सी बराबर कितना आ जा रहा है, तीन। तो देखिए सी एक दिन में कितना काम कर रहा है, तीन काम कर रहा है। तो अब क्या कह रहा है, क्या पूछ रहा है सवाल, यहाँ पे देखिए पूछ रहा है कि इस काम, इस, इसी काम को अकेले सी कितने दिनों में पूरा करेगा। तो यहाँ पे देखिए टोटल काम कितना है, चौबीस है, तो चौबीस में तीन का भाग दे देंगे। क्या करेंगे, चौबीस में तीन का भाग दे देंगे, तीन एकम तीन, तीन आठ चौबीस। तो सी कितने दिन में कर लेगा, तो आठ दिन में काम खत्म कर लेगा। कितने दिन में, आठ दिन में काम खत्म कर लेगा, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल है आपका, यक्स किसी काम को आधे भाग को बीस दिनों में पूरा कर सकता है और वाई उसी काम के पांचवें भाग को दस दिनों में पूरा कर सकता है। तो एक्स ने काम शुरू किया और आठ दिन के बाद छोड़कर चला गया, फिर वाई ने शेष काम को पूरा किया। उन दोनों को यह काम पूरा करने में कुल कितने दिन लगे। तो देखिए ये थोड़ा सा time ले सकता है, देखिए शॉर्टकट बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है, एक्स किसी काम के आधे भाग को, मतलब देखिए एक बटा दो, एक बटा दो भाग को कितने दिन में कर रहा है, बीस दिन में, ठीक है। तो टोटल काम एक है, तो एक बराबर मतलब पूरे काम को कितने दिन में करेगा, बीस इंटू दो बराबर कितना आ जाएगा, चालीस दिन। कितना आ जाएगा, चालीस दिन। ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब ये हो गया कौन, ये हो गया एक्स। अब दूसरा क्या है, वाई है। तो वाई कितने भाग को कर रहा है, एक बटा पांचवें भाग को। कितने दिन में कर रहा है, दस दिन में। कितने दिन में, दस दिन में कर रहा है, ठीक है। तो एक काम मतलब टोटल काम वाई, टोटल काम कितना करेगा, दस इंटू पाँच बराबर दस पच्चीस पचास। कितने दिन में, पचास दिन में पूरा कर देगा, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, अब पता चल गया कि टोटल काम कितने दिन में करेगा, यहाँ चालीस, ये है पचास, ठीक। अब क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अब x कितना कर रहा है 40 दिन में और y कितना कर रहा है 50 दिन में। तो देखिए अब टोटल काम ज्ञात करेंगे तो कितना हो जाएगा, एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ पे 200 आ जाएगा। कितना आ जाएगा 200, ये हो जाएगा टोटल काम। अब देखिए इसका एफिशिएंसी निकालेंगे, मतलब कि एक दिन में कितना काम करेगा, तो ये कितना होता है चालीस पाँच दो सौ, एक दिन में पाँच काम करेगा और ये y कितना करेगा पचास चौको को कितना हो जाएगा दो सौ, ठीक है दो सौ हो गया। अब क्या करेंगे, अब कह रहा है कि x काम को शुरू किया, जो x है पहले काम शुरू करता है और, और आठ दिन करता है, आठ दिन काम करता है और छोड़कर चला जाता है। तो पहले क्या करेंगे कि x का आठ दिन में काम निकालेंगे। तो एक दिन में कितना कर रहा है x, एक दिन में कितना कर रहा है पांच काम कर रहा है, तो आठ दिन में निकाल देंगे। आठ दिन में कितना हो जाएगा पांच गुणे आठ बराबर चालीस। तो अब क्या करेंगे, ये काम अब छोड़ दिया इतना करके, तो बचा कितना काम, घटाएंगे 200 में से 40, तो कितना बचेगा 160, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, 160 बचा काम है, तो यहाँ पर देखिए एक चीज, अब क्या कर रहा है बी वाई से इस काम को पूरा किया तो बचा कितना है 160 काम बचा है, और वाई कितना कम कर रहा है एक दिन में चार काम, तो एक दिन में वाई कितना कर रहा है, वाई एक दिन में कितना कर रहा है चार, तो 160 काम कितना दिन में कर लेगा काम, देखिए 160 बटे के चार, चार एक कम चार, चार चौको सोलह, मतलब 40 दिन में ये वाई खत्म कर देगा। वाई कितने दिन में खत्म करेगा 40 दिन में, ठीक। लेकिन कह रहा है यहाँ पे पूछ रहा है, देखिए ये पूछ रहा है कि उन दोनों को यह काम पूरा करने में, दोनों का पूछ रहा है, वाई कितने दिन में 40 दिन में, और एक्स है कितना दिन कर रहा है आठ दिन, तो टोटल एक्स और वाई का टोटल काम कितना हो जाएगा आठ प्लस चालीस बराबर कितना आ जाएगा अड़तालीस दिन, ठीक है। इस प्रकार आप हल करेंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको नहीं समझ में आया एक बार फिर से देख लीजिएगा, जरूर समझ में आ जाएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।